हेलो, Rajasthani Rekha ki rasoi में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके साथ फिर से एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन भी दबा देना ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं।
क्या आपने कभी बिना लाइट, बिना मिक्सी, बिना हैंड ब्लेंडर के घी निकाला नहीं निकाला है? तो ये रेसिपी आपके लिए इस तरीके से घी निकालेंगे तो ये बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। इसको आपको ज़्यादा देर पकाना भी नहीं पड़ेगा। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। तो यहाँ पे मैंने मलाई ली है, मलाई लगभग दस दिनों की है। तो इसे मैंने एक रात के लिए फ्रीज़र से निकाल के फ्रिज में रख दिया था और उसके बाद दूसरे दिन मैंने इसको एक घंटे के लिए बाहर रख दिया था ताकि ये रूम टेम्परेचर पर आ जाए। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा सा बर्तन ले लिया और इसमें हम इस मलाई को ट्रांसफ़र कर देंगे। मैंने यहाँ पे मलाई थोड़ी सी ज़्यादा है तो ये इस बर्तन में आएगी नहीं, तो मैंने इसको दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया था। अगर आपके पास बड़ी कढ़ाई है या फिर मलाई थोड़ी है तो आप छोटे से कढ़ाई में इसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं और जिस बर्तन में आपको घी गर्म करना है उसी बर्तन में आप घी को निकाल के तैयार कर सकते हैं। तो ये यहाँ पे देखिए मैंने कढ़ाई ली थी, लेकिन ये थोड़ी सी छोटी है, मलाई काफ़ी ज़्यादा है, तो मैंने इसको दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर दिया ताकि हम इसे अच्छे से फेंट पाए। और जब हम इसमें पानी ऐड करेंगे तो पानी आएगा नहीं, इसीलिए दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। ज़्यादातर इतनी मलाई होती नहीं है, हम जिस कढ़ाई में घी को गर्म करते हैं उसी कढ़ाई में मलाई अच्छे से आ जाती है, तो आप उसी बर्तन में सीधा ट्रांसफ़र कर लीजिए। मैंने यहाँ पे बड़ा सा बर्तन ले लिया और मलाई को इसमें ट्रांसफ़र कर दिया। और अब हम इसे हाथ से सिर्फ दो मिनट के लिए फेंटना है, दो मिनट से ज़्यादा नहीं लगेगा। दो मिनट में इसका मक्खन है वो पूरी तरह से अलग हो जाएगा। ध्यान रखना है कि मलाई रूम टेम्परेचर पे होनी चाहिए। अगर मलाई ठंडी है तो फिर आपको टाइम लग सकता है, इसीलिए आपको मलाई को रूम टेम्परेचर पे ही लेना है। और ये देखिए लगभग डेढ़ से दो मिनट हुए और आपको देख के पता चल रहा होगा कि देखिए मक्खन पूरी तरह से अलग हो गया है और ये तैयार है हमारा मक्खन। तो अब हम इसमें क्या करेंगे, थोड़ा सा पानी डालेंगे जिससे कि इसमें मलाई के अंदर जो दूध वगैरह है वो साइड में हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पे एक लोटा पानी का डाला है। पानी डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मैंने यहाँ पे घड़े का पानी लिया है। अगर आपके पास ठंडा पानी है तो आप ठंडा पानी ले लीजिए, जिससे कि जो जो ये मक्खन बनेगा ना हमारा वो एकदम हार्ड बनेगा और इसे निकालने में आसानी होगी। मैंने यहाँ पे घड़े का पानी लिया था, इसीलिए ये देखिए घी तो इसमें से पूरी तरह से अलग हो गया, लेकिन अभी ये थोड़ा सा बिखर रहा है, तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा फ्रिज का पानी ऐड कर दिया इसमें और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक से डेढ़ मिनट के लिए हम इसे और चला लेंगे और ये हमारा मक्खन निकल के तैयार हो गया। तो आप इसी तरह से मक्खन निकालिए, मक्खन आसानी से निकल जाएगा। इसमें आपको मिक्सी वगैरह किसी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ज़्यादा बर्तन भी नहीं होंगे। जिसी जिस कढ़ाई में आपको घी निकालना है उसी कढ़ाई में आप इसके फेंट लीजिए, बटर निकल जाएगा। और जिस बर्तन में आपकी मलाई थी उस बर्तन में आप इसका दूध वगैरह वो साइड में कर सकते हैं। तो ये देखिए मक्खन हमारा निकल के तैयार हो गया है। तो इस तरह से हम मक्खन को ऐसे उछाल उछाल के हाथ पे लेंगे ना तो इसमें जो एक्स्ट्रा दूध वगैरह है वो निकल जाएगा।
और इसका एक गोला बन के तैयार हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से इसमें थोड़ा सा दूध रह गया है तो मैं इसे दबा के निकाल रही हूँ और उसके बाद हमें इस तरह से देखिए इसको उछालते हुए निकालना है तो इसका एक गोला बन के तैयार हो जाएगा। तो इसी तरह से हमें पूरे बटर को अलग कर लेना है। निकालने का तरीका बिल्कुल आसान है। आप एक बार इस तरीके से घी निकालने की ट्राई कीजिए। आप हर बार इसी तरह से घी निकालेंगे, इसमें आपके ज़्यादा बर्तन नहीं होगा, कोई मिक्सी के जार वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मिक्सी के जार में हम घी निकालते हैं तो उसे साफ़ करने में भी हमें बहुत टाइम लगता है। इस तरह से घी आसानी से निकल जाता है। तो इसी तरह से मैंने पूरे मक्खन को निकाल के तैयार कर लिया। अब हमें यहाँ पे घी को ज़्यादा देर पकाना भी नहीं पड़ेगा। मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊँगी जिससे कि घी को हमें ज़्यादा देर पकाना ही नहीं पड़ेगा, बस 10 से 12 मिनट में हमारा घी अलग हो जाएगा। तो ये देखिए पूरा बटर मैंने निकाल लिया है और जो दूध था उसे हम साइड में रख देंगे, उससे भी हम पनीर बना के तैयार कर लेंगे, जिससे कि आप पराठे कोई सब्ज़ी वगैरह भी बना सकते हैं। और जो हमने ये बटर निकाला था उसमें थोड़ा सा दूध रह गया तो उसे भी मैंने साइड में कर लिया और अब हम घी को गर्म होने के लिए रख देंगे। तो मैंने यहाँ पे गैस ऑन कर दिया और अभी हमें घी को बिल्कुल भी पकाना नहीं है, बस इतना गर्म करना है कि इसमें एक अच्छा सा उबाल आ जाए और घी पूरी तरह से मेल्ट हो जाए। घी को सिर्फ हमें मेल्ट करना है, ज़्यादा उबालना नहीं है, ज़्यादा पकाना नहीं है। तो हम इसे बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि ये तले में लगे नहीं। और ये देखिए आपको देख के पता चल रहा होगा कि घी गर्म होना शुरू हो गया है और साइड में इसमें हल्का सा उबाल आना शुरू हो गया, लेकिन घी पूरी तरह से मेल्ट नहीं हुआ है। तो मैं एक चम्मच से चला दे रही हूँ ताकि घी अच्छे से मेल्ट हो जाए। लगभग चार से पाँच मिनट में घी अच्छे से मेल्ट हो जाएगा और पूरी तरह से गर्म हो जाएगा। तो ये देखिए घी पूरी तरह से मेल्ट हो गया है। तो मैंने यहाँ पे गैस की फ्लेम बंद कर दी। इससे ज़्यादा हमें घी को नहीं पकाना है। और ये देखिए घी हमारा अच्छे से तैयार हो गया है। तो अब हम गैस की फ्लेम बंद करने के बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। हाँ, इसमें पानी ऐड करना इसी तरीके से आप घी निकालेंगे ना तो आपको घी पकाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और पानी डालने के बाद हमें इसे रूम टेम्परेचर पे आने के बाद फ्रिज में रख देना है जब तक ये अच्छे से जम नहीं जाता। और ये देखिए मैंने पूरी रात के लिए इसको फ्रिज में रख दिया था और घी देखिए अच्छे से जम गया है। आपको देख के पता चल रहा होगा कि घी पूरी तरह से जम गया है, लेकिन इसके अंदर जो दूध पानी वगैरह था ना वो नीचे जम गया है, अलग से है, वो जमा नहीं है। घी ऊपर से जम गया है लेकिन पानी नहीं जमा है। तो हमें क्या करना है, इस पानी को अलग कर लेना है और ये सिर्फ घी बचेगा तो इसे पकाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। नॉर्मली हम जब घी को गर्म करते हैं उसे पकाते हैं, अगर हम हाई फ्लेम पे भी पकाते हैं ना तो भी उसमें लगभग 35 से 40 मिनट तो लग जाते हैं। तो मैंने यहाँ पे इसमें जो पानी था उसे हटा दिया और अब हम गैस ऑन करेंगे और घी को पकाना शुरू करेंगे। तो जैसे ही घी गर्म हो जाएगा आपको पता चल जाएगा कि इसमें बिल्कुल भी दूध वगैरह नहीं रहा है। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा दूध बच गया था, सिंक में निकाला था तो वो घी गिरने का डर था, इसीलिए मैंने थोड़ा सा इसमें दूध रह गया है। अगर आप चाहे तो कोई छलनी वगैरह ले सकते हो, उससे पूरा दूध निकाल सकते हैं। और ये देखिए घी में उबाल आ गया है और देख के ही पता चल रहा होगा कि इसमें ज़्यादातर घी है, जो दूध वगैरह है और जो पानी वगैरह है वो बिल्कुल कम है।
तो अब हम इसे लगभग चार से पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। और ये देखिए घी में अच्छे से उबाल आ गया। दो से तीन मिनट में ये देखिए घी इसमें से अलग होना शुरू हो गया। और मैंने यहाँ पे टोटल इसको सिर्फ दस मिनट के लिए पकाया था। यहाँ पे लास्ट में मैंने थोड़ी देर के लिए हाई फ्लेम कर दी थी दो से तीन मिनट के लिए और ये हमारा घी बनके तैयार हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और एक कटोरी में छलनी रख देंगे। मैंने यहाँ पे बड़ी वाली छलनी रखी है और घी को हम छान लेंगे। जब आपको घी हल्का सा ठंडा हो जाए तब आप इसे दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लीजिए। और जो हमने छलनी ली है थोड़ी बड़ी वाली ली है, इसमें अगर कुछ ये दूध वगैरह के रेसे रह जाए तो आप उस छलनी से छान के तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने घी को छान लिया है और अब जो ये बचा हुआ मलाई वगैरह है इसमें, उसे मैं अच्छे से प्रेस कर लेना है। इसमें काफ़ी सारा घी बच जाता है तो ये देखिए इसे दबाते हुए निकाल लेना है। और लीजिए तैयार है हमारा घी। लगभग पंद्रह मिनट में पूरी तरह से ये बन के तैयार हो गया है। उम्मीद है आपको ये घी बनाने की रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स सभी के साथ शेयर ज़रूर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ।